नमस्कार सभीको गूड मॉर्निंग मसूब करन साहेक आचारिय EFM आज हम बिकॉम पार्ट पर्थम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए EFM पेपर पर्थम बिजनेस एकोनोमिक्स वेवसाइक अर्थ सास्तर के यूनिट संख्या थर्ड में चेप्टर कोस्ट अनलेसिस लागत विशलेशन के अंतरगत टॉपिक विविन रेखाचित्रों के माद्यम से एल्प कालिन लागतों की विवेचना या उसकी व्याख्या की हम चर्चा करेंगे पिछले वीडियो में हमने रेवन्यू अनलेसिस में आगम विशलेशन में विविन परकार के आगमों के बारे में हमने चर्चा की जिसमें कुल आगम और सिमान तागम और इन दोनों के मद्दे पूर्ण परतियोगिता और पूर्ण परतियोगिता के अंतरगत क्या सम्मंद था उनी से सम्मंदित अगले इसी करम में हम कोस्ट अनलेसिस चेप्टर में सोटरम कोस्ट के बारे में हम चर्चा करेंगे जैसा कि आपको मालूम है कि लागत क्या होती है अलब काली लागतों के अधिन करने से पहले हमें कोस्ट के बारे में जानना बहुत जरूरी है जैसा कि आप पूर की कलास में पढ़ चुके हैं लागत किसी वस्तू विसेश पर वे किया गया खर्च लागत कहलाती है इसी परकार हम एकोनोमिक्स में बात करें लागतों की तो यहां पर लागतों को दो भागों में बाटा गया है जिसमें अल्पकालिन लागतें और दिर्पकालिन लागतें अल्पकालिन लागतों की हम बात करें तो अल्पकालिन लागतें कौन कौन सी होती है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे जैसा की नाम है अल्पकालिन सोट पीरियड अल्पकालिन लागतें की समयाओदी दिरकालिन लागतों से कम होती है जिसमें अल्पकाली लागते उत्पादन की मातरा के साथ परिवर्तन भी होती रहती हैं और नहीं भी होती हैं तो इस परकार से अल्पकाली लागतों को हम दो भागों में बाट सकते हैं पहली है इस्थाई लागतें fixed cost दूसरा है परिवर्तन सी लागते यह अपने अलप कालिन लागतों में इसको हम जानते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया अलप कालिन लागतें वे लागत होती हैं जो एक फरम के अलप काल में उत्पादन करने पर लगती हैं अलप कालिन लागतें कहलाती हैं यह दो परकार की होती हैं इस्थाई लागतें और परिवर्तन सील लागतें इस्थाई लागतें वे लागत होती हैं जो अल्पकाल में इस्थिर रहती हैं तथा उत्पादन बंद होने पर भी इन लागतों को चुकाना होता है तो अल्पकाल में ये लागते क्या होती है फिक्स्ट होती है प्रोडक्शन चाए बंद करो चालू करो इन लागतों को क्या करना पड़ता है चुकाना पड़ता है तो वो लागते होती है फिक्स लागते जैसे कोई फरम कंपनी उध्योग है जिसमें इस्थाई लागतों की हम बात करें तो कंपनी चाहे बंद हो चाहे चालू हो जिसमें कई परकार की लागतें ऐसी होती है जिनको उत्पादग या प्रबंद को चुकाना होता है जैसे बिजली का बिल है पानी का बिल है और भी विविन परकार की मैनुफेक्चर से समंदी कोश्ट है वो इस्थाई जो उत्पादन के मात्रा के नुसार परिवर्तित होती रहती हैं। उत्पादन बंद करने पर ये लागतें नहीं देनी होती हैं। वो हमारी परिवर्तन सी लागतें कहलाती हैं। और वेरियबल कोस्ट दोनों मिलाके हम बात करें। तो वो कुल लागत होगी। जब टोटल कोस्ट में हम कौंटिटी का भाग देंगे तो वो अपनी यूनिट्स का वो अपनी और वस्पादगल्गत होगी। तीसरी है सिमान्त लागत, मारजनल कोस्ट, सिमान्त लागतیں वह लागत होती हैं जो कुल उतपादन में होने वाली अतिरिक्त वर्दी को हम सिमान्त लागत कहते हैं तो इस परकार से ये परिवर्तन सिल लागते होती हैं अब हम इनकी बात करें आगे इनके फॉर्मलों की तो कुल लागत हम किस परकार से निकालेंगे तो कुल लागत जब हम ग्यात करेंगे तो इनके विभिन सुत्र हैं जो की एक समचित में हम इनकी चर्चा करेंगे कि कुल किस परकार से हम calculate कर सकते हैं total cost कैसे निकालेंगे total cost बराबर total fixed cost पलस total variable cost इनको जोड़के हम कुल लागत जात कर सकते हैं अगली हम बात करें average cost की average cost बराबर total cost बटे quantity और तीसरी हम बात करें marginal cost की तो कुल लागत में जो वर्दी होगी total cost और पलस वन total cost और माइनस वन तो हम जैसा की हम बात करें इसकी सहचितर व्याख्या की तो यहाँ पर जैसे बात आई हमारे पास fixed cost और variable cost की fixed cost और variable cost को हम किस परकार से पहचानेंगे की कौन सी इस्थाई लागत है कौन सी परिवर्दन सी लागत है यह मान लेते हैं किसी वस्तू की quantity पास quantity या दस quantity तक मान के चलते हैं total fixed cost total variable cost total fixed cost जैसा की मैंने आपको बताया उत्पार्दन बंद हो चै चालू हो यह लागतें इस्थिर रहती हैं जैसे मान लेते हैं 50 रुपीज यह fixed cost में आती है variable cost परिवर्दन होती रहती है उत्पार्दन के साथ साथ तो जैसे पहले में 0, 15 कोई भी मान सकते हैं क्योंकि यह परिवर्दन होती रहती है जैसे जैसे उत्पार्दन अपन बढ़ाएंगे वैसे वैसे अपनी परिवर्दन से लागतें भी बढ़ती जाती है इसलिए हम इसे बढ़ते करम में लिखेंगे तो इस परकार से हम टोटल कोष्ट की जब हम बात करें तो टोटल फिक्स्ट कोष्ट और टोटल वेरियबल कोष्ट को हम जोड लेंगे तो हमारे सामने टोटल कोष्ट आ जाएगी तो इस परकार से टोटल कोष्ट पहले में 50, 50, 15, 65, 80, 95, 100, 110, 125, 130 इस परकार तो इसको हम डाइग्राम के दुआरा हम देखें तो ये मान लेते हम वाई ओक्स किसी वस्तु की यहाँ पर अपन टोटल कोष्ट, टोटल वेरियबल कोष्ट और टोटल फिक्स्ट कोष्ट यहाँ पर टोटल फिक्स्ट कोष्ट है 50, 10, 10 का अंतर लेते हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 110, टोटल फिक्स्ट कोष्ट है अपनी 50 तो यह अपनी टौटल फिक्स्ट पोउस्ट हो गई टौटल फिक्स्ट कोउस्ट अब बात करें हम टौटल वेरियबल कोउस्ट की तो टौटल कोउस्ट को हम गयाद करेंगे इस परकार से क्यों कि पचास जीरो क्वांटिटी पे 0 आगया 2 पेप 15 तो इस प्रकार से अपनी ये total cost किस पर निक मिकलती है total fixed cost क्योंकि कुल इस्तिर लागतों के अतिरिक जो लागते हमें चुकानी होगी तो इस प्रकार इसका डायगराम बनेगा इस प्रकार से total variable cost का डायगराम बनेगा तो हमें सहचित्रों की बात करें तो ये इस परकारशे तीन लागते हमारे सामने आई जिसे समधित परसंड भी आप आसानी से कर सकते हैं अब हम इसी करम में हम बात करें अल्प काली लागतों में Average Fixed Cost तो Average Fixed Cost किस परकार से निकालेंगे Total Fixed Cost बटें Total या Quantity का भाग देंगे दूसरी Cost की हम बात करें Average Variable Cost की Average Variable Cost बराबर Total Variable Cost बटे Quantity Average Total Cost की बात करें तो Average Total Cost हम निकालेंगे Total Cost में Quantity का भाग दे करके या Average Fixed Cost प्लस Average Cost इस परकार से हम Average Total Cost की गड़ना कर सकते हैं तो ये तो हो गई अपनी लागतों की बात तो अल्प काली लागतें कि हम इसी करम में छोटा सा एक परसन करते हैं जिससे सभी चित्तर आसानी से सैचित्तर व्याख्या आसानी से हम कर पाएंगे तो एक छोटा सा एक numerical परसन ले लेते हैं आपके भूप के करमांग संख्या 12.15 पर हैं कोस्ट यहाँ पर क्वांटिटी आ गई वस्तूगी जीरो एक दो तीन चार पांच से साथ आठ नौट यहाँ पर टोटल फिक्स्ट कोस्ट यह यहाँ पर फिक्स हो गई टोटल वेरियबल कोस्ट अब हम बात करेंगे टोटल कोस्ट की तो टोटल कोस्ट में आपता है टोटल फिक्स्ट कोस्ट प्लस टोटल वेरियब कोस्ट का भाग देने पर अबाने पास टोटल कोस्ट आजएगी वो किस परकार से हैं 50, 50 प्लस मंदरा 65 इस परकार को कंट्यूनू जोडते हुए चले जाएंगे अब आजएगी एवरेज फिक्स्ट कोस्ट किस परकार से निकालना है तो टोटल फिक्स्ट कोस्ट में क्वांटिटी का भाग देने पर अपने पास एवरेज फिक्स्ट कोस्ट आजएगी यह अपने सामने इस परकार से है आगई अब आजएगी एवरेज वेरियेबल कोस्ट एवरेज फिक्स्ट टोटल कोस्ट में क्वांटिटी का भाग देके मारजनल कोस्ट होती है मैंने जैसे आपको बताया कुल लागत में होने वाली अतिरिक तवर्दी मारजनल कोस्ट कहलाती है तो यह अपनी मारजनल कोस्ट कैलकुलेट हो जाएगी जैसा कि सूत्रों की आधार पे अपन आसानी से इस टेबल की केलकुलेशन आसानी से कर सकते हैं अब sie चितरों की हम बात करें तो एक साथ हम इनके सैचितर बना सकते हैं अपर आगे हम दिर कालिन ओसत लागत वक्रों की चर्चा करेंगे तो किस परकार से बढ़ेगा यह आपके टेबूल 12.13 में दे रखी है इसकी आपके बुक्स में इसको बना करके अपने विफिन परकार की लागतों को आप अनलेसिस कर सकते हैं तो यह तो क्वांटिटी हो जाएगी यहाँ पर सभी परकार की कोश्ट आ जाएगे जिसमें फिक्स्ट कोश्ट या विफिन परकार की लागतों में एवरेज फिक्स्ट कोश्ट एवरेज वेरियबल कोश्ट मार्जिनल कोश्ट टोटल वेरियबल कोश्ट यह सभी परकार की लागतों को हम calculate कर सकते हैं तो इस परकार अपनी marginal cost तो इसका करव इस परकार बनेगा जैसा कि quantity को लेकर के और marginal cost को लेते हुई बढ़ते हुए करम में average cost का करव average cost करेंगे तो average cost इस परकार से average cost का करव बनेगा average variable cost का average variable cost का करव इस परकार से बनेगा एवरेज फिक्स्ट कोश्ट का करव है इस परकार से बनेगा तो ये विभिन परकार की जो कोश्ट है इनको अपन ले सकते हैं बनेगा मतलब है जो अलब काली लागते हुई इसमें उत्पादन बढ़ने और घटने पर ये लागतें परिवर्तन छिल भी होती हैं और इस्थिर भी होती है तो हम इसी करम में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे कि दीरकालिन ओसत लागत वक्र क्या है या दीरकालिन लागतें कौन-कौन सी है और दीरकालिन लागतों का परबंद की ये छेतर में क्या उप्योग है और दीरकालिन लागत वक्र यू आकार का क्यूं होता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे तब तक के लिए बहुत ही बहुत धन्यवाद थेंक्यू वेरी मच